ये है अरब सागर में बनने जा रहा चक्रवाती तूफान। यहां पर जो हम आपको पाथ दिखा रहे हैं, जो रास्ता दिखा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं मौसम विभाग ने बताया है कि इस तरीके से ये सिस्टम बनेगा और साइक्लोन बन जाएगा। अब से कुछ घंटों के बाद ये साइक्लोन बन जाएगा और उसके बाद इसकी जो डायरेक्शन होगी वो कमोबेश नॉर्थवर्ड होगी, यानी उत्तर दिशा में यह बढ़ेगा। यहाँ पर एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, केरल, कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र के लोगों को बहुत चिंतित होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत से लोग कह रहे हैं कि मुंबई आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत लोगों को लग रहा है कि गुजरात में पहुंच जाएगा चक्रवाती तूफान, ऐसा नहीं है। और यहां पर एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, यह सिस्टम लंबे समय तक परसिस्ट करेगा, तो कहीं ना कहीं मानसून के अराइवल के लिए एक बड़ा खतरा माना जा रहा है, क्योंकि अरब सागर में जब भी मानसून के दौरान चक्रवात बनता है तो मानसून की गति को प्रभावित करता है। अभी केरल मानसून पहुंचने की घोषणा नहीं हुई है और लगातार मौसम विभाग इस पर नजर रखे हुए। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि इस बार की जो स्थिति रही है वो सामान्य कतई नहीं कही जा सकती है, क्योंकि उत्तर भारत में खासतौर पर राजस्थान की अगर हम बात करें तो जिस तरीके से तापमान नीचे रहे हैं, जिस तरीके से बारिश हो रही है, खासतौर पर उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों की बात करें तो थंडर स्टॉर्म एक्टिविटी रह रहकर हो रही है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस लगातार आ रहे हैं, यानी पूरा का पूरा मौसम उलट पुलट हो रहा है। और इस बार की जो स्थिति है वो सामान्य कतई नहीं कही जा सकती है, क्योंकि मौसम विभाग खुद कंफ्यूज है, वो समझ नहीं पा रहा है कि मानसून के अराइवल की तारीख क्या होगी। और यहां पर जो स्थितियां चल रही हैं इसमें यही कहा जा सकता है कि इस बार मानसून की बारिश कैसी रहेगी इस बारे में सही सही आकलन कर पाना भी संभव नहीं हो पा रहा है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, News स्टेशन, दिल्ली।